नमस्कार दोस्तों, नेशनल अपडेट्स की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। चलिए देखते हैं आज के महत्वपूर्ण अपडेट। दोस्तों पहली अपडेट उत्तर प्रदेश से है, जहां दोस्तों NTPC national thermal power corporation ने उत्तर प्रदेश के kanpur डिस्ट्रिक्ट में बिल्हौर सोलर प्लांट में करीब 70 मेगावाट की सोलर कैपेसिटी को इंक्रीज कर दिया है तथा यहां पर ऑपरेशनल कर दिया है। दोस्तों पहले सोलर प्लांट की कैपेसिटी 15 मेगावाट की थी तथा कुछ ही समय पहले यहां पर एक नई परियोजना शुरू की गई थी, जिसके तहत यहां पर 17 मेगावाट की extra solar photovoltaic capacity increase करनी थी, जिसके तहत कार्य चल रहा था और इस कार्य को पूरा कर लिया गया है तथा यहाँ पर NTPC ने इसको ऑपरेशनल भी कर दिया है। इसी के साथ दोस्तों NTPC की सोलर कैपेसिटी अब 65,825 मेगावाट हो गई है पूरे भारत के अंदर। दोस्तों next update mega food park से है। दोस्तों गवर्नमेंट की make in India vision को पुश देते हुए तथा भारत की फूड प्रोसेसिंग सेक्टर में अपनी भूमिका बढ़ाने के लिए इटली के दूतावास जो कि नई दिल्ली में है, वहां पर लेटर ऑफ इंटरेस्ट साइन हुआ है, जिसके तहत गुजरात में मेडन यहां पर मेगा फूड पार्क डेवलप करेगी। दोस्तों इस प्रोजेक्ट में इटली की कई दिग्गज कंपनियां शामिल होंगी। इसके अलावा यहाँ पर जो फूड प्रोसेसिंग यूनिट बनाया जाएगा, यहाँ दोनों देशों की कंपनियां मिलकर एफिशिएंसी टेक्नोलॉजी तथा research एंड डेवलपमेंट पर भी कार्य करेंगी। तथा दोस्तों इसकी लॉन्चिंग में इटली और भारत के एम्बेसडर ये दोनों शामिल थे। दोस्तों फूड प्रोसेसिंग यूनिट से हमारे किसानों को बहुत ज़्यादा फायदा होता है। जहाँ पर भी ये प्लांट लगाए जाते हैं वहाँ के किसानों को बहुत सारा कॉन्ट्रैक्ट मिलता है। जैसे दोस्त किसान कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के तहत किसान निश्चित किए गए राशि से फसल उगाते हैं तथा उनके फसल उगाने वगैरह का पैसा कंपनियां प्रोवाइड करती है, जिससे दोस्तों इन किसानों को भी फायदा होता है तथा फूड प्रोसेसिंग सेक्टर है इसमें भी वृद्धि होती है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट भारत के अंदर EV manufacturing से है, जहां दोस्तों यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने भारत के अंदर EV minister जी ने कहा कि भारत के अंदर आने वाले 6 महीनों में लिथियम आयन बैटरीज की 100% मैन्युफैक्चरिंग होगी। यानी लिथियम आयन बैटरी के लिए जो भी चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, डिमांड है इसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए, वो भारत के अंदर डोमेस्टिकली डेवलप होंगी। अभी दोस्तों जो लिथियम आयन बैटरी है इसके लिए जो लोकल रिक्वायरमेंट है वो चाइना से है, ज़्यादातर चीज़ें चाइना से इंपोर्ट की जाती है और भारत के अंदर बहुत सारी कंपनियां अब इस काम में लग गई हैं कि वो 100% लिथियम आयन बैटरीज की मैन्युफैक्चरिंग करेंगी। इसके अलावा इन्होंने कहा है कि भारत के अंदर लिथियम की कोई भी शॉर्टेज नहीं है। इसके अलावा इंडियन गवर्नमेंट वर्क कर रही है for the launching of hydrogen fuel cell technology, जिसके तहत दोस्तों हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के केमिकल रिएक्शन से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है तथा इस इलेक्ट्रिसिटी से वाहन को चलाया जाता है। ज़्यादातर जो यूरोपियन कंट्रीज हैं और ईस्ट एशियन कंट्रीज है वहाँ पर इस टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाता है। ये टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा एडवांस है, इसके अलावा एक्सपेंसिव है, जिस कारण भारत के अंदर अभी इसके एस्टेब्लिशमेंट में टाइम लग रहा है। वेल दोस्तों सरकार इसके लिए कार्यरत है। इसके अलावा सरकार ने कहा है कि EV manufacturing hub बनने की दिशा में Bharat ethanol, methanol, bio CNG, electric vehicle, hydrogen fuel cell इन सभी के डेवलपमेंट पर कार्य कर रहा है, ताकि भारत के अंदर आने वाले समय में क्रूड ऑयल की डिमांड है इसको भी कम किया जा सके, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले समय में क्रूड ऑयल की डिमांड भारत में दोगुनी हो सकती है, लेकिन अगर भारत इन सब चीज़ों को अपनाता है तो ये कम होगी। इसके अलावा इन्होंने कहा है कि आने वाले 2 सालों के अंदर भारत के अंदर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है इनके डेवलपमेंट में जो कॉस्ट लगने वाली है वो कम हो जाएगी, जिसके कारण जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है इसकी प्राइसिंग भी कम हो जाएगी और हमें खासकर जो कारें हैं वो पेट्रोल और डीजल की प्राइसिंग पर मिलने लगेगी, जिससे दोस्तों लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स खरीदना प्रेफर करेंगे as well compare to diesel और पेट्रोल से चलने वाली गाड़ियाँ। वहीं दोस्तों बहुत सारे लोगों ने अपनी राय रखी है, जिसमें बहुत सारे लोगों ने कहा है कि भारत को इलेक्ट्रिक व्हीकल की मैन्युफैक्चरिंग की बजाय यहाँ भारत के अंदर उन्हें सबसे पहले देखना चाहिए कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का यूज़ हो। दोस्तों इनकी बात काफ़ी हद तक सही है, लेकिन सबसे पहले हमें ज़रूरत है कि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल की मैन्युफैक्चरिंग करें, क्योंकि दोस्तों अभी इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है और अगर भारत को डिमांड पूरी करनी है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की, अभी दोस्तों इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की अगर देखा जाए उतनी मांग नहीं है। इलेक्ट्रिक ई रिक्शास की बात करें, टू व्हीलर बात करें तो है, लेकिन दोस्तों अगर फोर व्हीलर्स की बात करें तो अभी भी हमारे इंडिया में इतनी डिमांड नहीं है। लेकिन हमारी गवर्नमेंट ऐसा चाह रही है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स लोग प्रेफर करें, इसलिए गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। अब दोस्तों इंडिया के अंदर अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल की कॉस्ट ज़्यादा रहेगी तो लोग इसको ख़रीदना प्रेफर नहीं करेंगे। इसके अलावा हमारा चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर भी अभी उतना अच्छा स्टैब्लिश नहीं है, तो अगर हमारा चार्जिंग स्टेशन वगैरह सब अच्छे से स्टैब्लिश हो जाएगा तथा इसकी कॉस्ट भी सामान्य हो जाएगी तो हो सकता है कि लोग इंटरेस्ट दिखाएं। फिर इससे दोस्तों हमारी जो मैन्युफैक्चरिंग है, हमारा जो डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग है, ये भी इतनी कैपेबल होगी कि हम अपनी डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट पूरी कर सके। दोस्तों यहाँ पर दोनों चीज़ें ज़रूरी है। भारत के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के यूजर्स की भी ज़रूरत है तथा दूसरा भारत को इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के क्षेत्र में मैन्युफैक्चर भी बनना है। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट भारत के अंदर ventilator से संबंधित है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि भारत के अंदर सडन ही कोरोना केसेस का जो ग्राफ है इसमें एक स्पाइक देखने को मिली है, जिसके कारण अब यहाँ पर कई समस्याएं उत्पन्न हो रही है। भारत के अंदर कुछ समय पहले भारत के अंदर ऑक्सीजन की शॉर्टेज देखने को मिल रही है, जिस पर गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा वर्क किया है। इसके अलावा जो एक और बड़ी समस्या है वो है ventilator की। पिछले साल जब गवर्नमेंट को इस समस्या के बारे में पता लगा था तो यहाँ पर ventilator की मैन्युफैक्चरिंग को बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया था, लेकिन दोस्तों फिर से अब इसकी मांग बढ़ रही है। इसी के तहत जो पुणे बेस्ड एक स्टार्टअप है जिसका नाम नोको रोबोटिक्स है, रोबोटिक्स के यूज से ventilator बनाता है। इन्होंने कहा है लास्ट वीक से ही भारत के अंदर ventilator की डिमांड बहुत ही ज़्यादा बढ़ी है। इन्होंने गवर्नमेंट से मदद मांगी है कि जो भी ventilator के मैन्युफैक्चरिंग में यूज होने वाले कंपोनेंट और इक्विपमेंट है, इन सब के लिए सरकार उन्हें मदद दे। इन्होंने कहा है कि हम पर मंथ 70 ventilator की सप्लाई करते हैं। हमें कुछ दिनों पहले 1500 ventilator मैन्युफैक्चर करने का कॉन्ट्रैक्ट मिला था, लेकिन दोस्तों हमने इस कॉन्ट्रैक्ट को एक्सेप्ट नहीं किया क्योंकि जो हमारी कैपेसिटी है वो इतनी ज़्यादा नहीं है। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट उन्हें मिला था गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स, प्राइवेट हॉस्पिटल, इन सभी से मिला था। तो एक तरीके से भारत के अंदर जो ventilator है इसकी शॉर्टेज आने वाले समय में देखने को मिलने वाली है। तो इसी को देखते हुए ये जो स्टार्टअप है इसने कहा है कि गवर्नमेंट इनको मदद करे, खासकर जितने भी जो इक्विपमेंट है ventilator की मैन्युफैक्चरिंग में वो यूरोप तथा यूएस से इंपोर्ट किए जाते हैं। दोस्तों कंपनी ने कहा है कि गवर्नमेंट अगर मदद करेगी तो हम इस डिमांड को भी पूरी कर सकते हैं। दोस्तों इस स्टार्टअप ने कहा है कि हम कोविड-19 के लिए स्पेशल ventilator बनाते हैं। जो हमारे ventilator की प्राइसिंग है वो पर पीस 2 लाख रुपीस है।
जो कि लगभग 25 से 30% कम है हमारे जो कॉम्पिटिटर हैं जो ventilator की manufacturing करते हैं। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट भारत के अंदर vaccine manufacturing से है, जहां दोस्तों इंडिया में वैक्सीन की manufacturing तेज करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ बड़े ऐलान किए हैं। दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट करीब 3000 करोड़ रुपए सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया तथा 1500 करोड़ रुपए भारत बायोटेक को देगा, ताकि दोस्तों भारत के अंदर जो वैक्सीन प्रोडक्शन है ये बढ़ सके। दोस्तों नेक्स्ट अपडेट Tamil Nadu से है, जहां दोस्तों New York based industrial and logistic firm ESR India ने करीब 1,08,000 स्क्वायर फीट लैंड लीज पर लिया है इन चेन्नई इंडस्ट्रियल पार्क। दोस्तों इसने क्यूबिक से पार्टनरशिप की है। क्यूबिक एक यूरोपियन फर्म है, क्यूबिक एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल फर्म है और ये आने वाले समय में भारत के अंदर बहुत सारे फील्ड में कॉन्ट्रैक्ट लेकर डेवलपमेंट करने वाला है, जैसे infrastructure, power, renewable, data centre. दोस्तों क्यूबिक और ESR India ने एक पार्टनरशिप की है। इसके तहत ESR industrial logistic park establish करेगा 36 एकड़ में इस क्षेत्र में, जहां पर पहले से ही 22 फॉर्च्यून कंपनीज हैं। चलिए दोस्तों कुछ startup updates देख लेते हैं। जहां दोस्तों दुकान ऐप जो कि एक इंडियन स्टार्टअप है तथा ये भी खाता बुक और ओके क्रेडिट की तरह एक एप्लीकेशन है। ये स्मॉल ऑफिसेस को ऑनलाइन लाता है। ये 35 से 40 मिलियन डॉलर का फंड रेस कर सकता है from US based Tiger Global Management से। दोस्तों ये अभी बातचीत में तथा इसका वैल्यूएशन फंड रेजिंग के बाद 300 मिलियन डॉलर हो जाएगा। वहीं दोस्तों सॉफ्टवेयर सर्विस प्रोवाइडर और इंडियन स्टार्टअप व्हाटफिक्स टॉक में है सॉफ्टबैंक के साथ था। यहाँ से वो फंड रेजिंग कर सकता है करीब 90 मिलियन डॉलर की और फंड रेजिंग के बाद इसका वैल्यूएशन 500 मिलियन डॉलर से 550 मिलियन डॉलर तक हो सकता है।
सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको
आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए।